निर्माता मुकेश पांडे की अनोखी पहल सामने आई है। ओम मोशन एंटरटेनमेंट के बैनर तले भजन सम्राट अनूप जलोटा और श्रीमती सरोज मिश्रा की आवाज में एक भक्ति गीत भोले का श्रृंगार मुंबई में संगीतकार दिलीप सेन के स्टूडियो में रिकॉर्ड किया गया। निर्माता मुकेश पांडे के इस डिवोशनल म्यूजिक वीडियो का संगीत दिलीप सेन ने कंपोज किया है, जबकि किरण मिश्रा ने गीत लिखा है। इसके एक्ज़ीक्यूटिव प्रोड्यूसर राकेश पाण्डेय और वीडियो डायरेक्टर पंकज जयरथ है। श्रीमती सरोज मिश्रा गुलाम मुस्तफा खान साहब की शिष्य है। महान संगीतकार से उन्होंने संगीत और गायकी की बाकायदा तालीम हासिल की है। वह गुलाम मुस्तफा खान के बहुत करीब रही है और वो सरोज मिश्रा को अपनी बेटी मानते थे। वोकल आर्टिस्ट सरोज मिश्रा ने बताया कि राम मंदिर की नींव रखे जाने वाले दिन उन्होंने एक प्रण लिया था कि अयोध्या के राम मंदिर का जब तक पूरी तरह निर्माण न हो जाता है तब तक वह एक भजन गाती रहेंगी। यह उनका एक सौ भजन रिकॉर्ड हुआ है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जब मैं मिलने गई थी तो उन्होंने मेरे इस कार्य की सराहना की। पहले मैं उषा खन्ना के संगीत निर्देशन में एक फिल्म के लिए गा चुकी हूँ। रविंद्र जैन के म्यूजिक डायरेक्शन में एक सीरियल का टाइटल सॉन्ग आया है। मेरे गुरु पद्म विभूषण उस्ताद गुलाम मुस्तफ़ा खान साहब रहे हैं। उनसे मैंने म्यूजिक और सिंगिंग की बाकायदा ट्रेनिंग ली है। मेरे गाए हुए कई साई भजन म्यूजिक कंपनी से जारी हुए हैं। टाइम म्यूजिक से मेरा गजलों का एल्बम भी निकल चुका है। अब अनूप जलोटा जी के साथ संगीतकार दिलीप सेन के लिए यह भक्ति गीत भोले का श्रृंगार गाया है।
प्रणाम, मैं अपने आप को बहुत खुशनसीब समझती हूँ कि आज मैं इतने बड़े म्यूज़िक डायरेक्टर भैया और इतने बड़े सिंगर, मेरी बहुत बड़ी ख्वाहिश थी कि कभी मैं दो लाइन उनके साथ गाऊं, तो आज मुझे गाने का मौका मिल रहा है अनूप जी के साथ। मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझती हूँ और जो मुकेश पांडे जी हैं, राकेश पांडे जी हैं, इन्होंने हमें मौका दिया, तो बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ, मैंने साईं भजन बहुत सारे गाए हैं और कृष्ण भजन गाए हैं, गज़लें गाई हैं, इस तरह की चीज़ें बनाई हैं। हमें ऐसे ऐसा लग रहा है जैसे हमें कुछ मिल गया, जैसे हमारी मुराद पूरी हो गई, है ना?
वाह वाह।
क्योंकि जब कभी ऐसा होता है कि आप सोचते रहो कि आप किसी बहुत जो जो आपके भजन में आपके आराध्य देव जैसे हैं, मतलब कई बार उनके भजन गा के मुझे बड़े बड़े अवार्ड मिले हैं, तो अगर ऐसा मौका मिले तो आप समझ सकते हैं कैसा लग रहा होगा मुझे आज।
बहुत बढ़िया।
अनूप जलोटा और संगीतकार दिलीप सेन ने सरोज मिश्रा की आवाज़ और उनकी गायकी के अंदाज की तारीफ की है। वो रिहर्सल भी करती हैं और परफेक्ट गायकी की हिमायती है। उम्मीद है कि यह भक्ति गीत जब भी रिलीज होगा श्रोताओं व दर्शकों को अवश्य पसंद आएगा। जल्दी इसका प्यारा सा म्यूजिक वीडियो शूट किया जाएगा। दिलीप सेन ने बताया कि सरोज मिश्रा क्लासिकल संगीत सीखी हुई गायिका है, इसलिए उनकी आवाज़ में एक ठहराव है और भक्ति गीत को प्रभावी बना देती है।
आपको यही कहना चाहूँगा कि सरोज जी ने काफ़ी काम किया हुआ है संगीत के ऊपर और काफ़ी गुणी कलाकारों से सीखा है इन्होंने। गुलाम मुस्तफ़ा खान साहब से आपने शागिर्दी में रही हैं उनके और अब अनूप जी के शागिर्दगी में मैं भी हूँ और ये भी हैं, दोनों हैं। <laughs> क्योंकि अनूप जी के अंदर जो मैं ये कहना चाहिए सम्राट तो इनको कहते हैं, मगर मैं तो कहता हूँ कि इनके आगे जितनी भी उपमाएँ लगाई जाए कम है, क्योंकि संगीत के ये पूरे खुद ज्ञाता हैं। और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जब जब भी मैं इनके साथ काम करता हूँ तो कुछ ना कुछ मैं इनसे ज्ञान लेता हूँ, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी है कि जो दुनिया में सीखने के बजाय सुनने से भी मिलती है, पर मैं तो इनको देख लेता हूँ तो मैं गदगद हो जाता हूँ।
भजन के बारे में बताना चाहूँगी, ये क्वेश्चन और वो जो गा रहे हैं।
तो वो बात है, देवों के देव प्रभु तुम महादेव, ये गाना जो हो रहा है और बहुत जल्द आप लोगों को सुनने को मिलेगा। मैं चाहूँगा मुकेश जी इस पर थोड़ा सा ज्ञान दें।
आप सभी को मेरा नमस्कार। और इस गाने की प्रेरणा सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा, दिलीप सेन जी और हम लोग बैठे थे तो चर्चा चल रही थी। मैंने कहा महादेव जी के श्रृंगार के ऊपर एक गाना होना चाहिए। और उसी समय जो है सरोज मिश्रा जी ने बहुत सारे भजन किए हैं, तो मेरे दिमाग में एक उनकी पिक्चर आई। और जलोटा साहब तो खैर भजनों के सम्राट हैं। और ख़ासतौर पर मैं बताना चाहूँगा कि हमारी जो म्यूजिक कंपनी है ओम मोशन एंटरटेनमेंट, 200 गानों का निर्माण कर रही है, जिसमें से 15 गाने रिकॉर्ड हो चुके हैं। और एक साथ हम 200 गानों को, और हमारा अंदाज़ा है कि अप्रैल तक हम ये ख़त्म कर लेंगे, जिसमें भजन भी है, हिंदी गाने भी हैं, भोजपुरी भी हैं। तो एक पूरा बुके जो है कहते हैं गानों का है हमारा, वो लाने का प्रयास है, वो गुलदस्ता, ताकि लोगों तक अच्छी चीज़ पहुँचे, लोगों के घर घर तक भजन बजे। आज के गाने को भी सुन रहे हैं और आगे आने वाले गाने ऐसे हों जिनको आगे भी सुना जाए।
मतलब बहुत सुंदर गाना लिखा हुआ है और बहुत ही अच्छा भाव खुद ब खुद बनते हैं ऐसे जो सुंदर लिखे हुए गाने होते हैं, उसमें भाव बड़े सुंदर बनते हैं और बहुत ही सुंदर गाना है। और इस बीच मैंने एक बहुत बड़ा प्रण लिया था कि जिस दिन नींव रखी गई थी अयोध्या की, उस दिन से निरंतर आज आज तक मैं भजन गाती जा रही हूँ। 890 भजन हो गए हैं मेरे। और प्रधानमंत्री जी ने भी बहुत सराहा, बुला के मिले वो इस वजह से। तो सब बस आप लोगों जैसे लोगों का आशीर्वाद है और सबका प्यार है, तो कुछ ना कुछ ईश्वर से प्राप्ति हो रही है।
देवों के देव <clears throat> महादेव जो सृष्टि के जो बनाने वाले हैं, उनके ऊपर ये गीत हो रहा है। और बड़े सौभाग्य की बात है कि ईश्वर कभी खुद आके अपनी आवाज़ को धरती पर नहीं पहुंचाते। बड़े बड़े महात्माओं, ऋषियों, कवियों और गायकों के द्वारा इस धरती पर अपनी आवाज़, अपना आशीर्वाद देते हैं। और ये बड़ी हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि शायद भगवान का इस धरती में किसी के अंदर अंश आता है तभी वो उनकी बात को लोगों तक सुनाता है। और इस भजन के अंदर भजन सम्राट अनूप जलोटा जी प्रभु के ईश्वर की ही आवाज़ बनकर धरती पर हैं, क्योंकि ईश्वर को तो कोई देख नहीं सकता, लेकिन इनकी आवाज़ से ईश्वर को फील कर सकता है।
वाह वाह।
तो महादेव हम लोग का सौभाग्य है कि भोले बाबा का ये गीत जो है अनूप जलोटा जी हमारी कंपनी के लिए गा रहे हैं और इनकी मौजूदगी हमारे लिए वाकई जिस जिस गाने को लेकर हम चल रहे हैं, ये हमारे लिए भी सौभाग्य की बात है। और मुझे पूर्ण भरोसा है कि इनकी आवाज़ कहीं पर भी संसार में कोई भी ऐसा कोना नहीं है जहां अनूप जलोटा जी की आवाज़ के परिचित लोग ना हों।
वाह वाह।
और इस गाना बनने के बाद, इस गीत के बाद महादेव जी की की पूजा अर्चना के लिए जो लोग, महादेव जी के जो भक्त हैं इस धरती पर, वो ज़रूर से ज़रूर इस गाने को सुनेंगे और प्रभु का आशीर्वाद भी पाएंगे इसी के माध्यम से। साथ में हमारे
सरोज सरोज मिश्रा जी
सरोज मिश्रा जी के बारे में तो मैं क्या कहें, इन, इन आ, मेरा सौभाग्य रहा है कि मेरी पिक्चर पर, वैसे तो मैंने बहुत सारी गुजराती फिल्में एज ए हीरो लीड की हैं, लेकिन भोजपुरी फिल्म में हाँ, दो साल पहले मैं मैं आया था वीर अर्जुन पिक्चर में, वो एक तरीके से मेरा एक डेब्यू था। उसमें वो पिक्चर सुपर हिट रही, उन्होंने इसका टाइटल सॉन्ग गाया था। तो सरोज मिश्रा जी का ने वो गीत गाया तो मेरे लिए बड़ी लकी रही हमारी पिक्चर के लिए, आठ नौ वीक चली और उसको दो दो मुझे डेब्यू अवार्ड मिले। और इनकी साधना 800 से ज़्यादा इन्होंने गीत जो है गाए हैं भजन के, राम मंदिर के निर्माण जब से हो रहा है। और अब गुलाम मुस्तफ़ा जी का नाम जो है कौन नहीं जानता, जिनके सभी लोग शिष्य रहे हैं, तो उनकी शागिर्दी में इन्होंने सीखा है।
उनकी शागिर्दी में इन्होंने
और आज हमारे लिए देवों के देव महादेव में ये गीत गा रही हैं। और तो हम पूरी आ, आ, हम लोगों की आ, पूरी टीम की तरफ से हम लोग में बड़ा उत्साह है कि सरोज मिश्रा जी इस गाने से और ज़्यादा अपनी आवाज़ जो है आगे लोगों तक पहुँचाएँ और इनका और अनूप जलोटा जी का जो ये कॉम्बिनेशन हो पूरा हिट हो।
पहुंचा है वाह
और हमारे प्रभु जी दिलीप सेन जी जो कि भागीरथी हैं संगीत के, जिनके द्वारा नदियां बहती हैं और बहुत सारे गीत, अनेकों अनेक गीत प्रभु ने आशीर्वाद दिया है कि जो लोगों की जबान पर इनके चलते हैं, ये किसी परिचय के मोहताज नहीं है।
नहीं भोले की कृपा है।
लेकिन हाँ, इनकी विनम्रता बहुत बड़ा इनका धन है और इनकी विनम्रता और इनके हौसले की वजह से ही जो हम लोग इतने सौ गानों के जो है रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। और ये संभव तब हो पाता है जब कोई इसके पीछे निर्माता तटस्थ लगा हुआ हो। तो भाई मुकेश पांडे जी, जिन्होंने इससे पहले भी पंद्रह गीत की रिकॉर्डिंग कर चुके हैं और उसमें गणेश भगवान, गणपति भगवान का गीत है, सो आ, कृष्ण भगवान का गीत है, अम्बे माता का गीत है।
बेशक बेशक। कृष्ण का है, अम्बे माता है।
और अब ये जो है हमारे आज आज के दिन ये जो अनूप जलोटा जी हमारे बीच में सरोज जी सब लोग हैं, तो मुकेश भाई का बहुत बड़ा इसके अंदर जो है प्रयास है। और ये चाहते हैं कि नए नए टैलेंट्स को भी इसके अंदर मौका मिले। सौ से ज़्यादा गीत बनाने का हमारी कंपनी का जो है कल्पना लेकर चल रहे हैं। बस आप लोग आशीर्वाद दें, सक्सेस हो।
चैन तो हम जुड़े हुए हैं भाई इनसे।
ये तो हमको अक्सर ब्रेक देते रहते हैं।
<laughs> भैया ऐसा है, चैन का तो ये है कि जब इन्हें जाहिर सी बात है कि इतनी बड़ी फिल्म इंडस्ट्री में ये रेगुलर कई फिल्में बना रहे हैं, तो मैंने इनसे कहा कि भाई मुझे भी तो जोड़ के रखो। तो इन्होंने ये कंपनी का शिव के नाम से इन्होंने कंपनी की। इसमें इन्होंने ये ज़रूरी है कि दिलीप सेन इन्होंने कहा कि भाई हमें काम इतना करना है कि लोगों तक एक भक्ति की गंगा बहानी है।
और अनूप जलोटा जी वो नाम है कि इन्होंने इनका चयन की ज़रूरत नहीं, इन्होंने हमारा चयन कर लिया, समझ लीजिए हमारी कंपनी में इन्होंने आकर गीत गाया, आशीर्वाद दिया और मौका दिया।
आशीर्वाद दिया।
ये हम लोगों के लिए बड़ी सौभाग्य की बात है, क्योंकि यहाँ कोई इलेक्शन ही नहीं है इनके सिलेक्शन पे।
बिल्कुल।
हमारा हरियाणवी, गुजराती, पंजाबी और भोजपुरी, ये चार लैंग्वेज के अंदर जो है हम लोग गीत बनाने वाले हैं। और हिंदी के पंद्रह गीत तैयार हो चुके हैं, गुजराती के ऑलरेडी गीत रिकॉर्ड होने शुरू हो चुके हैं और भोजपुरी और दूसरी रीजनल लैंग्वेज को भी हमको जो है इसमें लेकर चलना है। ये ओम मोशन एंटरटेनमेंट भाई मुकेश पांडे जी की एक पहल है कि क्षेत्रीय भाषा और हिंदी भाषा, सारी भाषाओं को लेकर ये आगे चलें।
महादेव, कितने सुंदर शब्द हैं। और हमारे साथ भी बैठे हैं स्वामी जी। हम दिलीप सेन जी को स्वामी जी कहते हैं क्योंकि ये दो तरह से विद्वान है, एक तो संगीत से और एक अध्यात्म से। इनके संगीत में, संगीत निर्देशन में मैं जब भी कुछ गाता हूँ तो मैं कुछ यहाँ से सीख कर ही जाता हूँ।
प्रभु है,
बहुत ईश्वर ने इनको गुण दिए हैं और मैं आज ये बहुत सुंदर इनकी धुन गाने वाला हूँ जो भगवान शंकर को अवश्य रिझाएगा और भगवान शंकर शिव भोले बाबा हम सब पर कृपा करेंगे।
कृपा बनाए रखेंगे। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए आज मैं बताना चाहूँगा कि मैंने जितना भी काम किया आज तक, और खास करके भोले के लिए, वो अद्भुत हुआ है। मगर आज का जो भजन हो रहा है, खास करके अनूप जी और हमारी लाडली बहन जी सरोज जी मिश्रा जी गा रही हैं आज पहली मर्तबा। ये दोनों ग्रेट सिंगर, इन दोनों का मुझे प्यार मिला और सहयोग मिला और इनको मिला के किया। साथ में हमारे मुकेश पांडे जी है, राकेश पांडे जी है, इन्हीं की बदौलत आज हम लोग दोबारा मिले हैं। और ये एक तरीके से बहुत ही आगे चलकर ये कंपनी जो शुरू की है इन्होंने, ये आगे चल के काफी बड़े बड़े कलाकारों को देंगे, जैसे कि दो महान कलाकार मेरे सामने हैं।
स्काई इज़ द लिमिट. कोई अच्छी चीज़ बनती है तो पता थोड़ी होता है कहाँ कहाँ तक पहुँचेगी, लेकिन इतना ज़रूर है कि जिस मेहनत से, जिस प्यार से इसको लिखा गया है, किरण मिश्रा जी आज हमारे बीच नहीं हैं, उनका लिखा हुआ है। और पंडित जी दिलीप सेन जी ने जिस तरह संगीत दिया है, मैंने अभी इसकी धुन सुनी रिकॉर्डिंग करने से पहले, बहुत ही विशेष गाना ये बन रहा है। और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम और सरोज जी इस गाने को एक नई ऊंचाई तक ले जाएं, ये कोशिश है हमारी।
बहुत
और सबसे बड़ी बात यह है कि ये भोले बाबा का गाना है और आप जानते हैं कि ओम नमः शिवाय, ओम त्र्यंबक यजामहे, ये सब ब्रह्मांड तक पहुंचते हैं, तो इसकी कोई रीच ही नहीं है।
बहुत
ये ब्रह्मांड तक भी अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए, इंसान तो छोड़ दीजिए, ब्रह्मांड के अंदर भी जो है ऐसी कंपन होती है जो सृष्टि को जो है जिंदा रखती है। तो हमारी यही आशा है कि भाई जो लोग गीत सुने और इसकी कंपन और इसकी जो अच्छाइयाँ हैं जो पूरे ब्रह्मांड में पहुँचे।
बहुत नमस्कार।
वाह। Thank you.
नमस्कार।